Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. आप लोगों ने MHTCET 2024 का फॉर्म अब तक भरा है या नहीं भरा है? बहुत सारे बच्चों ने जो आपका बीएससी नर्सिंग सीईटी होता है उसका भी फॉर्म भर दिया है और जो MHTCET PCM PCB वाला एग्जाम होता है उसका भी फॉर्म भर दिया है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कल से हमें ऐप पे और टेलीग्राम पे मैसेजेस कर रहे हैं कि मैम हमारा ओटीपी ही नहीं आ रहा है, ओटीपी ही नहीं आ रहा है। इनफैक्ट मैं खुद भी अपना सीईटी का रजिस्ट्रेशन करके देख रही थी तो ओटीपी नहीं आया मुझे, 48 घंटे के बाद ओटीपी आया। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए, और एग्जाम प्रेशर भी है, एक दिन छोड़ के एक दिन आपके एग्जाम्स हैं, इस चीज को ध्यान में रखते हुए अपने टेक्निकल डिपार्टमेंट ने डिसाइड किया कि थोड़ा सा हम डेट्स एक्सटेंड कर देंगे। तो MHTCET 2024 ये नोटिस आपको ऑफिशियल वेबसाइट mahacet.org पे आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। यहाँ पे सीधा सीधा बोला गया है कि जो 2024 का एग्जामिनेशन होने वाला है इंजीनियरिंग, फार्मेसी, एग्रीकल्चर के लिए, उन बच्चों का पहले 29 फरवरी लास्ट डेट था फॉर्म फिलिंग का और 1 मार्च पेमेंट के लिए लास्ट डेट था, लेकिन अब थोड़ा सा डेट एक्सटेंड हो गया है। तो अब आपका डेट एक्सटेंड होके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट 2 मार्च बढ़ा दिया गया है। यानी कि अगर जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो वो 2 मार्च से 8 मार्च के बीच में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिनका ओटीपी प्रॉब्लम वगैरह था वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपको वेबसाइट दी गई है कि आप कौन से वेबसाइट पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। सेम चीज बीएससी नर्सिंग के लिए भी है, यहाँ पे भी इसका ओटीपी नहीं आ रहा था तो बीएससी नर्सिंग का जो सीईटी एग्जाम है इसका भी लास्ट डेट 29 फरवरी दिया गया था और अब इसका भी रजिस्ट्रेशन डेट बढ़ा के 1 मार्च से लेके 15 मार्च तक का डेट बढ़ा दिया गया है। तो जिसने जिसने MHTCET का इंजीनियरिंग फार्मेसी वाला फॉर्म नहीं भरा है या जिसने जिसने बीएससी नर्सिंग का फॉर्म नहीं भरा है, आप लोग फटाफट से फॉर्म भर लीजिए। अगर फॉर्म भरने में दिक्कत आती है तो जैसे ही आप इधर पे रजिस्टर करने के लिए आते हो, आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, वीडियो कैसे मतलब कैसे फॉर्म भरना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसके लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है यूजर मैनुअल। ये देखो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया है, आप यूजर मैनुअल चेक कर सकते हो। आपको ऐसा एक ऑप्शन दिखाई देगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जिसमें बताया गया है कैसे फॉर्म भरना है, या फिर यहाँ पे ट्यूटोरियल वीडियो भी आप चेक कर सकते हो कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो सीईटी की डेट एक्सटेंड करके 8 मार्च तक की गई है, 2 तारीख से लेके 8 मार्च के बीच में आपका वेबसाइट ओपन किया जाएगा। और बीएससी नर्सिंग की डेट 1 मार्च से 15 मार्च तक एक्सटेंड की गई है। डेट अपने मोबाइल में सेट करके रखो ताकि फिर से ये डेट निकल ना जाए और फिर ये दोबारा एक्सटेंड नहीं होता है, ठीक है। तो 6 मार्च को बायो का लास्ट पेपर है, उसके बाद आप तुरंत अपना सीईटी एग्जाम भर लेना। आप सीईटी के फोकस, सीईटी के टेंशन में मत रहो, बोर्ड्स पे फोकस करो। इसके अलावा जिन बच्चों को सीईटी में पीसीबी की प्रिपरेशन के लिए बायो स्पेशली जो 100 मार्क्स का पेपर होता है, जो बच्चे फार्मेसी के लिए फोकस कर रहे हैं, एग्रीकल्चर के लिए फोकस कर रहे हैं, नर्सिंग सीईटी के लिए फोकस कर रहे हैं, तो उनका जो महाराष्ट्र बोर्ड का बायो का बेसिक्स है, महाराष्ट्र बोर्ड का बायो का बेसिक्स, वो हमारे वरदान 1.0 बैच में कवर किया जाएगा। तो आप लोग फटाफट से प्ले स्टोर पे जाके हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वरदान 1.0 बैच ज्वाइन कर सकते हो।
आज रात 12 बजे तक मेरा जो बर्थडे ऑफर था वो बर्थडे ऑफर एंड हो जाएगा, जिसमें आपको हंड्रेड रुपीज का डिस्काउंट दिया गया है। तो फटाफट से आप वरदान 1.0 बैच को ज्वाइन करो और अपने MHTCET की प्रिपरेशन को एक्सीलेंस की तरफ लेकर जाओ, क्योंकि इस बैच में हम detail lectures, crash course lectures, मतलब डिटेल वाले क्रैश कोर्स लेक्चर्स और एमसीक्यू प्रैक्टिस, मॉक टेस्ट, ये सब आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो सीईटी का टेंशन मत लो। सीईटी की पीसीएम पीसीबी की भी डेट्स एक्सटेंड हुई है और नर्सिंग सीईटी की भी डेट्स एक्सटेंड हुई है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको ये दोनों नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। All the best for your preparation. Tension बिल्कुल नहीं लेना है। बायोलॉजी बोर्ड एग्जाम्स के पहले भी मैं महामैराथन लेक्चर्स लेके आने वाली हूँ, जो कल से ही होंगे। कल अपना पहला महामैराथन लेक्चर होगा, जिसका स्केड्यूल आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा थोड़े टाइम के बाद, और उसके बाद फिर परसों और फिर नरसों, ठीक है। So bye bye everybody, all the best for your exam. Stress मत लेना, सब अच्छे से होगा। Take care, see you soon, thank you.